बच्चों जय हिंद, स्वागत है आप सभी क्या गनित की कक्षव में, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 5 की गनित में 12, कोन बच्चों इसे पहले हम इस पार्ट के भाग एक वीडियो आप तब पहुचा चुके हैं इस पार्ट के पहले भाग में सिखने की प्रतिफल एम 512 के तहद हम देख चुके हैं कोन किसे कहते हैं, कोनों की पहचान करना, कोनों का नाम करन करना, कोनों तथा आख्रितियों की अधारना की खोजबिन करना इस पार्ट के दूसरे भाग में सिखने के प्रतिफल एम 513 के चाथ हम देखेंगे कमपास किसे कहते हैं कमपास की क्या उब्योगिता है कोनों को कैसे मापते हैं और कोनों की रचना कैसे करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं कमपास तो आप जानते ही हैं सबके पास कमपास होता है यह देखिए यह क्या है यह है कमपास बॉक्स कमपास खोलेंगे तो क्या-क्या दिखेगा आपको बताए चलिए जो जो सामगरी आपको कमपास में दिखाई दे रही है उन सामगरियों के बारे-स-बसे पहले जान लेते हैं कि उसे क्या कहते हैं और उसकी क्या उपयोगिता है तो बच्चों आप यहाँ पर देख रहे हैं एक छितr इसको क्या कहते हैं? बता यह चलिए इसको कहते हैं स्केल या खिची गई लाइन को मापने की ने करते हैं आपको पता है ना? बिलकुल तो इस प्रकार से इसकील की उपयोगिता है और इसका उपयोग हम बार-बार करेंगे या कहें कि इसका उपयोग हम हर बार करते हैं बच्चों इस आफिति को क्या कहते हैं? ध्यान से देखिए यह आधा चंदा की तरह दिखे रहा है इसका नाम है चांदा बिलकुल सहीं आप देख रहे हैं यहाँ पर मेरे पास भी एक चांदा है इसका उव्योग शिक्षक बच्चों को कर्षा में पढ़ाने के लिए करते हैं और यह एक चांदा है जिसका हुआ है दोनों सुन्य एक लाइन से जुड़ा हुआ है इसको हम चांदा का आधार रेखा कहते हैं या आधार लाइन कहते हैं अब इस आधार लाइन के बीचो बीच एक बिंदू बना हुआ है इसको हम आधार से देखेंगे और समझेंगे फिर आप देखें बच्चों यहाँ पर छोटे-छोटे खाने बने हुए हैं ये कुल मिलाकर 180 खाने बने हुए होते हैं आपके चांदे पर अपर तेख खाने का मान होता है एक अंस, कितना होता है, एक अंस होता है, और देखें आप यहाँ पर 0 ने लिखा हुआ है, नीचे, फिर 10, 20, 30, 40, 50, यह कोनों को मापने के लिए यहाँ पर हम अंसों को दरसाय हुए है, एक खाने कमान कितना होता है, एक अंस, दो खाने कमान कितना हुआ, दो अंस, यहाँ प ठीक वैसे ही दस खानों के बाद आपको दस लिखा हुआ दिखाई दे रहा है तो यह 10 अंस का कोण यहां पर बनेगा यदि हम इस चांदे से बनाएंगे तो अब चांदे पर देखे दो तरह से हम पढ़ सकते हैं एक तो इधर से पढ़ सकते हैं शून यह 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 ऐसे आप सीखेंगे कि दोनों ओर से हम कैसे कोन बना सकते हैं तो बच्चो यह है चांदे की बहुत महत्त पूर्ण जानकारिया जिसका उपयोग हम को कोन मनाते समय करना है बच्चो देखे आपके पास इस प्रकार की भी आतिती होगी आपके कमपास बाक्स में इसको हम सेटी स्क स्कुएर का उपयोग क्या है हम इसके माध्धम से कोन मना सकते हैं यहां पर देखे यह जो कोन मना हुआ है यहां पर यह नब्बे अंस का है यहां पर जो कोन मना हुआ है यह पैंतालीस हंस का है और यहां पर जो कोन मना हुआ यह भी पैंतालीस हंस का है इस स्कुएर में एक जो यहां पर बना है वो 90 ہंस का होता है और ये दोनों कोण बराबर होते हैं यानिए 45-45 होता है ठीक, उसी प्रकार से आपके पास जो है उसमें भी वही बात होती है। अब एक और होता इसी प्रकार से आक्रिती अब देखिए एक सामागरी यह भी है इसको भी हम सेट स्कॉयर कहते हैं आए इसके बारे में भी जान लेते हैं देखिए इसमें भी तीन भुजा है एक भुजा ये है दूसरी भुजा ये है छोकि ये नीचे इसके अधार भुजा कहेंगे और ये भुजा ये है यहाँ पर भी तीन कोन है ये वाला जो कोन है यह 90 अंस को होता है यहाँ पर देखिए तीनों कोनों का मान अलग अलग दिख रहा होगा आपको यह थोड़ा सा इसके तूलना में बड़ा कोन है यह 60 अंस का होता है और यह 33 अंस का होता है सभी बच्चों के पास जितने भी सेड़ी स्क्वेर नहीं इस प्रकार की सेड़ी स्क्वेर उसमें यही इमान होता है ये कौन 90 अंस का होता है ये वाला कौन 60 अंस का होता है और ये वाला कौन 30 अंस का होता है तो इसके माध्धम से हम 90 अंसकोन बना सकते हैं, यहां से 60 अंसकोन बना सकते हैं, और इसके माध्धम से हम 30 अंसकोन बना सकते हैं, बच्चों कोन बनाने के अलावा इसका और भी उप्योग है, जब हम दोनों से डिस्कोयर को एक साथ लेते हैं, तो हम इसके माध्धम से ऐसी खाये खीश सकते हैं जो एक दूसरे को कहीं पर भी नहीं कारती बच्चों इसके अलावा आप देखे होंगे आपके घरों के निर्मान करते समय राजमिस्री जो होता है इसी प्रकार का कुछ अवजार अपने सांस रखता है उसका क्या अबयोग है वो क्या काम मुझसे करता है इसको आपको अपने आसपास के कोई राजमिस्री से मिलकर इसके बारे में पता करना है अब देखिए एक सामगरी ये भी आपके कमपास बॉक्स में है बच्चों इसको हम कहते हैं डिवाइडर और इसका उपयोग हम रेखा खन्नों को नापने के लिए भी करते हैं और कोई हम जिस रेखा खन्न के बराबर हम रेखा खन्न खीचना हो उसको नाप पर कॉपी में दोनों बिंदों को ऐसे हम चुभा देते हैं थोड़ा सा दो बिंदिया हमको मिल जाती है फिर दोनों बिंदों को मिला कर भी हम रेखा खन्न खीच सकते हैं और वस्तूओं के गोलाई मा अपने में भी इसका उपयोग किया जाता है बच्चों एक और महत्पूर्ण सामग्री है जिसका उपयोग आप वृत बनाते समय करते हैं ये है आपका परकार इसको हम कमपास भी कहते हैं अब आप समझ गये होंगे कि आपके पास जो बाक्स है उसको कमपास भाक्स क्यों कहते हैं चुक्कि इसको हम कमपास कहते हैं और इसको उस भाक्स में रखते हैं इसलिए उस भाक्स को हम कमपास भाक्स कहते हैं समान दोर पर आप इसको परकार के नाम से जानते हैं इसके सहाथासी हम पृत्राकार आफृती बनाते हैं इसके अलावा भी आपके कमपास बॉक्स में रबर, कटर और पेंसिल होती है कुछ बच्चे और अन्य चीजें जैसे गुलू है ये सब रखते हैं तो आप अपने कमपास बॉक्स में क्या-क्या समगरी होती है की इसके बारे में अभी आपने जाना और यह भी जाना कि इस को व्योग हम कहां कहां और कप पप करते हैं अब चलूए graveyard जानते हैं बच्चो कोनों को हम ना पेंगे कैसे आईए इस कोन को मापते हैं इस कोन को मापने के लिए आप सकता होगी चांदे की चांदे को हम कैसे रखेंगे देखे ध्यान से जो मध्य बिंदू है आधार लाइन का इसको हम रखेंगे बिंदू A पर क्योंकि कोन बिंदू A पर बना हुआ है और जो आधार लाइन है उसको ह AB किरन के साथ मिला कर रखेंगे अब देखें बच्चों यहाँ पर बिल्कुल AB किरन के साथ यह आधार लाइन बिलकुल मिल गई है और मध्य बिंदू जो है बिल्कुल AB बिंदू पर है अब हम इस चांद्रे पर कौन बर रहा है वो कहां पर कौन से खाने में जाके यह लाइन मिल रही उसको ध्यान से देखेंगे और पढ़ना सुरू करेंगे देखें यहाँ पर सून्य है पढ़ेंगे किधर से इधर से यह AB किरन गई है इस दिशा से हमको तो हम इसको पढ़ेंगे इस कोन का माप होगा 40 अंस और हम यहाँ पर लिख देंगे 40 अंस इस प्रकार से कोन C, A, B या इसी को हम कहेंगे कोन B, A, C बराबर होगा 40 अंस इस प्रकार से इस कोन का माप 40 अंस आया तो बच्चों इसी प्रकार से आपको विभिन्य प्रकार के कोन बना कर आप जब कोन बनाएंगे तो बिनाना पर कोन बनाईए और इसको चांदा के सहाथा से मापना सिखे साथी साथ अपने साथियों के साथ इसका बार बार अभ्यास करेंगे तो आप जो कोन को मा पेंगे वो बिलकुल सही रहेगा अब चलिए कोन को मा पना सिख गहे तो हम सिखते हैं कोन पनाना इसके लिए आपको इसके लिन करेंगा आँशकता होगी एक पेंसिल की और एक चांड़य करेंगे यहां पर आपको इस परस्ट दिखे, इसके लिए हम पेन का उप्योग करें बच्चों क्योंकि पेंसिल आपको इस परस्ट दिखेगा नहीं, आप पेंसिल का उप्योग कीजिएगा, सबसे पहले हम यहां पर एक बिंदू बनाएंगे, आधारेखा खीचने जा रहे हैं, और इधर कहीं पर भी इस प्रकार से आप एक लाइन ले लेंगे, सबसे पहले, एक किरन खीचने हमने, किरन की शुरुवात यहां से और इसका नाम देते हैं O, और इसका नाम देते हैं A, इस प्रकार से O एक किरन बना लिए हम, अब हम बिंदू O पर कोन बनाना जा रहे हैं, ब आधार लाइन के मठ बिंदु को रखेंगे बिंदु ओपर बिलकुल सीध में ऐसे और जो आधार लाइन ऐसे रखेंगे कि ओ एक किरन के सांथ बिलकुल मिलती हुई- रहे। आप जहां देज़े कितने अंसरकूर मनाना है। चलिए हम सत्तर अंसरकूर मनाएंगे। तो हम यहां से पढ़ना सुरू करेंगे। किरण के जश्था से सुरू करेंगे सूर्णिंद 20 30 40 50 50 60 और 70 सत्तर S20 मनाएंगे नहां पर देखेंगे 70 स्कून कहां पर जाएगा, इसका जो खाने हैं वो, यह यहां पर आ रहा है, बिलकुल लाइन में, सीध में, यहां पर एक बिंदू बना देंगे हम, और इस बिंदू को फिर हम, स्केल की सहथा से मिला लेंगे, इस तरह से ऐसे रखेंगे, ताकि वो बिलकुल सीध में मिले, यह इस प्रकार से, एक और किरन हमने खीज दिया, यह है बिंदू सी, तो आप देख रहे हैं, इस कोन की दो भुजा हैं, भुजा ओ ए और भुजा ओ सी, कोन कहां पर बन रहा है, यह बिंदू ओ पर, कितने अंसर कोन बना, सत्तर अंसर का यहां हम लिख देंगे, बच्चों सीर्स ओ पर कोन बन रहा है, इसलिए हम इस कोन का नाम देंगे, कोन, सी, ओ, ए, या हम इसको कह सकते हैं, कोन, ए, ओ, सी, ए, ओ, सी, आप सोचते होंगे कि सुरू में यह क्या बनाते हैं, इसको हम कोन पढ़ते हैं, यहां पर भी हमने जो बनाए, इसको हम कोन पढ़ते हैं, तो इस प्रकार से संकेत को हम कौन पढ़ते हुए कौन के नाम को लिखेंगे तो कौन बनाना आप सिग्गे होंगे तो आप ऐसे ही कौन और भहुत सारे बनाकर अभ्यास करेंगे बच्चों यहाँ पर देखिए आपके अभ्यास के लिए कुछ प्रस्ण दिये जा रहे हैं नीचे दिये मापों के कोन बनाईए 40 अंस, 50 अंस, 70 अंस, 45 अंस, 80 अंस, 75 अंस, 90 अंस और 70 के कोन आपको बनाना है इसको बनाने के बाद आप चाहें तो अपने मन से भी विभिन मापों के कोन बना सकते है जब कोन बन जाए और आपका अभ्यास बार बार हो जाए तब हम आपसे चाहेंगे कि आप अपने घर के आसपास दर्वाजों को, खिड़कियों को देखिए अपने विद्याला में ब्लेक बोर्ड को देखिए और अन्दाजा लगाए कि वहाँ पर कौन कौन से माप के कोन बन रहे है और वैसे ही कोन बनाने का आप अभ्यास करते रहेंगे तो यहाँ जो पाठ है कोन वाला पाठ वह आपको अच्छे से समझ में आएगा और आप कोन के उधारनों को अच्छे से समझ पाएंगे आप अपने पुस्तक में भी देख सकते हैं कि वहाँ पर कौन कौन से कोन बन रहा है जो भी सामागरी आपको दिखाई दे रही है दर्वाजा दिखाई दे रहा है आपको वहाँ पर भी आप कोनों को देखें और आप जो कौन मनाए हैं क्या उसके साथ वहां के कौन कुछ मैच हो रहा है इसको अपने साथियों के साथ चर्चा कीजिए तो उमीद करते हैं क्या पार्ट आपको समझ में आया होगा मिलेंगे अगले पार्ट में नए वीडियो के साथ तब तक के लिए आप सभी को जये हिंद